हेलो एवरीवन, ग्रीटिंग्स डियर, कैसे बेटा आप सब? I hope you are all is well. तो आपकी वर्कशीट आ गई है बेटा, directorate of education GNCT of Delhi की worksheet नंबर है आपकी जो है 19। ये है शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली की वर्कशीट। ये है कक्षा आठ की गणित की वर्कशीट है बेटा। विद्यार्थी को अपना नाम, अपनी कक्षा अध्यापक का नाम और ये वर्कशीट आपकी एक दिसंबर 2020 की आपकी मंगलवार की वर्कशीट। तो आज का हमारा टॉपिक है बेटा वर्गमूल का अनुमान लगाना। क्या है? वर्गमूल का अनुमान लगाना। तो प्रिया कहती है बेटा कि जो है इस आकृति को देखकर बताओ कि इस आकृति का आकार कैसा है, क्या है। यह आकृति देखकर बताओ बेटा किसका, इसका आकार कैसा है। तो रिया कहती है वर्गाकार दिखाई देती है, परंतु लंबाई और चौड़ाई को मापन होगा। प्रिया कहती है क्या तुम बिना मापे इसकी लंबाई चौड़ाई बता सकती हो? रिया कहती है नहीं। प्रिया कहती है यदि इस आकृति का क्षेत्रफल 225 वर्ग सेंटीमीटर है तो हम इसका वर्गमूल अनुमान लगाकर निकाल सकते हैं। तो रिया कहती है कैसे? तो प्रिया कहती है आओ मैं आपको समझाती हूँ। तो देखिए बेटा आगे जो है प्रिया कैसे समझाती है रिया को। तो देखिए यहाँ पर, यहाँ पर तो दिए गए हैं बेटा वर्गमूल, एक का कितना होता है, दो का कितना होता है, तीन का कितना, चार का, पाँच का, छः का, पच्चीस तक यहाँ दिए गए हैं। इसके बाद है वर्ग का क्षेत्रफल कैसे निकालेंगे, भुजा का जो है भुजा की घात दो, यानी कि भुजा की दो, यानी कि यहाँ पर मान लिया पच्चीस है तो पच्चीस की दो यहाँ पर जो है इसका वर्गमूल निकल जाएगा, क्षेत्रफल निकल जाएगा। तो यहाँ पर देखिए बेटा आगे दिया गया है, परंतु दीदी दो सौ पच्चीस, पच्चीस का वर्गमूल कैसे निकालेंगे, आओ अनुमान लगाएं। 225 में इकाई का अंक क्या है बेटा, पाँच है, अतः वर्गमूल संख्या का इकाई का अंक क्या होगा, पाँच ही होगा। हम जानते हैं दस का वर्ग कितना होता है सौ, बीस का वर्ग कितना होता है चार सौ, तो सौ और दो सौ पच्चीस और जो है चार सौ, तो इन दोनों के जो है यहाँ पर दस का कितना हुआ हमारा सौ, ग्यारह का कितना हुआ बेटा हमारा यहाँ पर ग्यारह का हुआ हमारा एक सौ इक्कीस। तो हमें कितना जानना है, हमें जानना है दो सौ पच्चीस। दो सौ पच्चीस कितने का है बेटा, पच्चीस का। तो यहाँ पर जो है चार सौ किसका है, चार सौ है बेटा बीस का है। तो यहाँ पर जो भी अंदाज़ा न जिसके भी करीब होता है वही हमारा उसी का वर्गमूल होता है। तो दस और बीस के बीच एक ही संख्या है जिसकी लंबाई का अंक है पाँच और वह अंक है पंद्रह, तो इसलिए दो सौ पच्चीस का वर्गमूल कितना होगा पंद्रह। हम दो सौ अट्ठाईस का वर्गमूल ज्ञात करते हैं तो क्या निकलेगा दो सौ अट्ठाईस का वर्गमूल, इससे अगले पूर्ण वर्ग संख्या दो सौ छप्पन का वर्गमूल कितना है, सोलह है। कितना है बेटा? सोलह है। तो पंद्रह का कितना है बेटा? दो सौ पच्चीस। सोलह का कितना है? दो सौ छप्पन। हमें निकालना किसका है? दो सौ अट्ठावन का। तो ये किसके नज़दीक है बेटा? दो सौ पच्चीस के। तो हम अंदाजन किसका बता सकते हैं? पंद्रह की घात जो है पंद्रह की दो के, हम पंद्रह के वर्गमूल के करीब लगा सकते हैं। तो आगे है बेटा देखिए, आगे क्या दिए गए हैं? आओ कुछ प्रश्नों के, आओ कुछ अन्य संख्याओं के वर्गमूल का अनुमान लगाएं। तो कैसे अनुमान लगाओगे बेटा? देखिए यहाँ पर एक सबसे पहले क्या दिया गया है, सबसे पहली संख्या हमारी दी गई है अस्सी। अस्सी हमारी देखिए आठू अठी कितने होते हैं हमारे, आठू आठ गुना आठ यानी कि जो है आठ की दो कितने हो गए हमारे जो है चौंसठ। इसके बाद है बेटा नौ की दो कितने हो गए, नौ गुना नौ कितने हो गए इक्यासी। तो ये किसके नज़दीक है बेटा, नौ के नज़दीक है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे नौ, नौ की घात के नज़दीक है यहाँ पर। तो आगे देखिए बेटा, आगे दिया गया है दो सौ तीन सौ छप्पन। तीन सौ छप्पन किस किसके नज़दीक है बेटा? देखिए तीन सौ छप्पन यहाँ पर अट्ठारह का जो है वर्गमूल कितना होता है बेटा? तीन सौ चौबीस। और जो है उन्नीस का कितना होता है, उन्नीस का होता है बेटा यहाँ पर तीन सौ इकसठ। तो ये किसके नज़दीक है बेटा? ये हमारा उन्नीस के नज़दीक है। तो इसका वर्गमूल क्या होगा बेटा? इसका वर्गमूल होगा जो है, इसका वर्गमूल उन्नीस, कितना होगा बेटा? उन्नीस, उन्नीस की दो। आगे है बेटा पाँच सौ नौ। पाँच सौ नौ देखिए हमारा बाईस का कितना है बेटा, बाईस का वर्गमूल है हमारा चार सौ चौरासी। और जो है तेईस का कितना है, तेईस का है पाँच सौ उनतीस। तो अब देखिए आप, ये है पाँच सौ नौ, किसके नज़दीक है बेटा? चार सौ चौरासी के है, पाँच सौ उनतीस के। तो पाँच सौ उनतीस के ज़्यादा नज़दीक है, तो यहाँ पर हम लिखेंगे बेटा तेईस की दो। आगे है छः सौ अट्ठाईस। तो छः सौ अट्ठाईस में देखिए आप जो है पच्चीस का वर्गमूल कितना होता है, पच्चीस का वर्गमूल होता है छः सौ पच्चीस। ये कितना है छः सौ अट्ठाईस, तो किसके नज़दीक है ये, पच्चीस के ही तो नज़दीक है। तो यहाँ पर जो है इसका वर्गमूल क्या होगा, इसका वर्गमूल होगा हमारा पच्चीस, जो है इसका होगा हमारा नौ, इसका होगा बेटा हमारा जो है उन्नीस, और इसका होगा हमारा तेईस, कितना होगा तेईस। तो यहाँ पर होती है बेटा आपकी वर्कशीट कंप्लीट। I hope आपको समझ में आ गई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो please like share and subscribe करना ना भूलें। थैंक यू बेटा, थैंक्स फॉर वॉचिंग।